हाय, मैं Dr Nagendra thalor, sikar में कार्डियोलॉजिस्ट हूँ। आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि pericardial effusion क्या होता है, यानी कि हार्ट के चारों तरफ पानी भरने का मतलब क्या होता है, ये किन किन कंडीशन में हो सकता है और इससे पेशेंट को क्या सिम्टम होते हैं और इको में अपन कैसे पता लगा सकते हैं कि हार्ट के चारों तरफ पानी भर गया है। Pericardial effusion का मतलब क्या होता है, यानी जो हार्ट होता है उसके तीन लेयर होते हैं जिसको अपन एंडोकार्डियम, मायोकार्डियम और एपिकार्डियम बोलते हैं, और उनके ऊपर भी एक और कवरिंग होती है जिसको पेरिकार्डियम बोलते हैं। अब पेरिकार्डियम होती है वो डिवाइड होती है दो भाग में, जो अंदर का पार्ट होता है उसको बोलते हैं सीरस पेरिकार्डियम और जो बाहर का पार्ट होता है उसको बोलते हैं फाइब्रस पेरिकार्डियम। अब सीरस पेरिकार्डियम है उसकी भी दो लेयर होती हैं, जो अपने हार्ट की तरफ होती है उसको बोलते हैं visceral layer of serous pericardium और जो बाहर की तरफ होती है उसको बोलते हैं parietal layer of serous pericardium. तो ये दोनों विसरल लेयर और पैराइटल लेयर है सीरस पेरिकार्डियम की, इन दोनों के बीच के स्पेस को बोलते हैं pericardial cavity. और यदि इस pericardial cavity में फ्लूइड इकट्ठा हो जाएगा तो उसको बोलते हैं कि भाई हार्ट में पानी भर गया है। यानी नॉर्मली इसमें 15 से 50 एम एल तक पानी रहता है, लेकिन जब बहुत ज़्यादा चला जाए, पानी ज़्यादा हो जाएगा तो उसको pericardial effusion बोलते हैं, यानी हार्ट के चारों तरफ पानी भर गया। ये तो हार्ट के चारों तरफ पानी जो भरता है ये किन किन कंडीशन में हो सकता है, तो इसमें सबसे पहले आता है इन्फेक्शन या इन्फ्लामेशन ऑफ the pericardium. जो इसकी लेयर रहती है हार्ट की उसमें कोई इन्फेक्शन हो गया या इन्फ्लामेशन हो गया, जैसे कोई वायरल है, बैक्टीरियल है, फंगल है, या ट्यूबरकुलोसिस हुआ है, किसी को टीबी हुआ है तो उसके कारण हो सकता है। या फिर जैसे कोई किसी को ये किडनी की डिजीज़ है या हाइपोथायरॉयडिज्म है, कोई कैंसर का ट्रीटमेंट ले रहा है, रेडिएशन थेरेपी चल रही है, या कोई सर्जरी कराया, जैसे बाईपास सर्जरी कराया, बाईपास सर्जरी के बाद में भी कई बार पानी भर जाता है। या फिर किसी को ऑटोइम्यून डिजीज़ हो जिसमें रूमेटॉइड आर्थराइटिस है, एस एल ई है, ये जो दिक्कत रहती है इसमें पानी भर सकता है। इससे पेशेंट को क्या क्या सिम्टम आएंगे, तो पेशेंट को हल्का चेस्ट पेन हो सकता है, पीछे बैक पेन भी हो सकता है, या फिर उसको चेस्ट में हैवीनेस लगेगा, यानी भरी भरी लगेगी चेस्ट, और उसको सांस लेने में भी दिक्कत होएगी। उसके अलावा उसको थकान जैसा लगता रहेगा और कई बार पैरों में और पेट में भी सूजन आ जाती है। तो इसका मैकेनिज्म क्या होता है, क्यों पेशेंट को ये सिम्टम आने लग जाते हैं, क्योंकि जैसे हार्ट है और हार्ट के चारों तरफ अब पानी भर गया है, तो जैसे जैसे पानी बढ़ता जाएगा वैसे वैसे हार्ट का स्पेस कम होता जाएगा, तो हार्ट को प्रॉपर स्पेस नहीं मिलेगा, उसमें ब्लड आने के लिए और ब्लड बाहर जाने के लिए कम जगह रह जाएगी हार्ट में। तो उससे क्या अपने का जो कार्डियक आउटपुट है, यानी शरीर हार्ट से ब्लड बाहर की तरफ बहुत कम जाएगा, तो अपने शरीर को ऑक्सीजन और ब्लड नहीं मिलेगा, इसलिए अपने को सारे सिम्टम आने लग जाते हैं।
Pericardial effusion का इको से कैसे पता लगा सकते हैं, तो इसमें अपन देखते हैं जैसे पैरास्टर्नल लॉन्ग एक्सिस व्यू है, इसमें अपने को दिख रहा है कि ये जो पेरिकार्डियम है उसके बीच में पानी भरा हुआ है। जैसे एंटीरियर साइड है या पोस्टीरियर साइड है, दोनों में क्लियर Pericardial effusion दिख रहा है। जो पानी भरा है वो हार्ट में भरा है या लंग में भरा है, फेफड़ों में भरा हुआ है, इसका भी अपन इको से पता लगा सकते हैं, क्योंकि जो ये एक स्ट्रक्चर है जिसको डिसेंडिंग अरोटा बोलते हैं। यदि इस अरोटा के आगे की साइड में है पानी तो वो हार्ट का है, यदि इसके पीछे की साइड में है तो वो लंग का या फेफड़ों का पानी रहता है। तो ये इको अपना पानी को पहचानने में और ये हार्ट का या लंग का इसको डिफ्रेंशिएट करने में भी अपनी हेल्प करता है। अब ये शॉर्ट दूसरा व्यू है, पैरास्टर्नल शॉर्ट एक्सिस व्यू है, इसमें भी अपन देख सकते हैं कि पानी की वहाँ पे लेयर बनी हुई है पूरी, और इसमें जो कुछ स्ट्रैंड और बैंड से भी दिख रहे हैं। तो ये बैंड का मतलब होता है कि उसको ये क्रोनिक इन्फेक्शन चल रहा है या कोई कैंसर है या कुछ मतलब लंबे टाइम से पानी इसको इकट्ठा हो रखा है। अब तीसरा व्यू है जो सब कोस्टल व्यू है, तो ये सब कोस्टल व्यू बेस्ट रहता है Pericardial effusion के लिए, क्योंकि इसमें जो मिनिमम फ्लूइड रहता है वो भी इजीली दिख जाता है। तो इसमें अपन देख सकते हैं एंटीरियर साइड में, और इस सब कोस्टल व्यू में अपन देख सकते हैं कि इसका मेजर करके भी कितना फ्लूइड है। यदि लेस देन टेन एम एम है तो स्मॉल इफ्यूजन है, और टेन से ट्वेंटी एम एम है तो मॉडरेट इफ्यूजन है, और मोर देन ट्वेंटी एम एम है तो लार्ज इफ्यूजन है। तो इस तरह अपन ये पता लगा सकते हैं कि ये कितना है ज़्यादा, और उसी हिसाब से उसको मैनेज कर सकते हैं। तो अब इसको मैनेज करने के लिए क्या अपने को ये पानी निकालना पड़ेगा, पानी निकाल के इसकी जांच करवाते हैं और जांच में जो दिक्कत आती है उसी हिसाब से इसको ट्रीटमेंट करते हैं।